PCS Current News में अभी की खबर है राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 2024। हर वर्ष आज यानी 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है। बता दें कि इस वर्ष 10वें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस का आयोजन नई दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है, जिसमें उपराष्ट्रपति शामिल होंगे। इस समारोह में उपराष्ट्रपति द्वारा हथकरघा क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए संत कबीर पुरस्कार और राष्ट्रीय हथकरघा पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। गौरतलब है कि भारत में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस की जड़ें स्वदेशी आंदोलन से जुड़ी हैं, जो 7 अगस्त 1905 को भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान शुरू किया गया था। चलिए अब जानते हैं राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के बारे में। इस दिवस का उद्घाटन साल 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। इस दिवस की शुरुआत हथकरघा कामगारों की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को सम्मानित एवं प्रोत्साहित करने के लिए की गई है। इसका प्राथमिक उद्देश्य घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हथकरघा उत्पादों को बढ़ावा देना है। यह दिवस सांस्कृतिक महत्व के अलावा वस्त्र उद्योग में टिकाऊ प्रथाओं को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह दिवस बुनकरों को सशक्त बनाता है और उनके सामाजिक आर्थिक विकास को सुनिश्चित करता है। साथ ही हथकरघा विरासत को संरक्षित करने और बढ़ावा देने के लिए भारत की प्रतिबद्धता को रेखांकित करता है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस हर वर्ष 7 अगस्त को मनाया जाता है। दो, 10वें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस का आयोजन मुंबई में किया जा रहा है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।